चुछ ट्रशुटमूद में आपका स्वागत है, आरीप इएफ का मॉक टेस्ट है, आये मॉक टेस्ट लगाते हैं, यह बहुत ही important question है, बार-बार exam में आते हैं, और इसमें से आपको direct exam में, आप अभी भी जो exam हो रहा हैं, उसमें देख सकते हैं, और आगे जो Group C में आप जोल बहुत लोग है Group C में, RPF में, तो उन्हों की एक्जाम में बहुत ही important सवाल है यह, तो यह सुरुवात करते हैं, मटर पौधा है, मटर पौधा है, यह एक पुस्पिये पौधा है, याद रखिएगा, मटर किस परकार का पौधा है, तो एक पुस पुस भी दिया है, तो सुल पुस पौधा है, अगर एक पुस पिये पौधा है, तो आप एक पुस पिये पौधा है, इसमें लगाईगा, तो पहले के एंसर क्या हो जाएगा, यह Q выход को बहुत लोगग गलत कर देते हैं, किस पौधे के फल भोमी के नीचे पाए जाता है, त तो आप इसका असानी से एंसर लगा सकते हैं कि यह कौन है गन्ना है गन्ने के पोधे में बीज होते हैं लेकिन फल नहीं होता फल आप देखें गन्ने के पोधे में यह नहीं होता है तो इसका एंसर क्या हो जाएगा ए हो जाएगा चावल का दाना है ऐसे कोशन बार बार आ र पत्तों में होती है तो के क्लोरोफील के उपस्थाती के कारण पत्ता कैसा धिखाई देता थे तो हरा दिखाई देते यह शबसे लंबी हड़ी है मानो शरीर में जो है वह सबसे लंबी हर्डी कौन सी है तो पता है आपको मानो शरीर में 206 अपाई जाती है जो कि बच्चे में अगर जन्मे वाला बच्चा का लिया जाए तो उसमें उननों का 300 हर्डी होती है लेकिन जैसे जैसे वह बड़े होते जाते हैं अपने में जुटती जाती है और कित्तने बढ़ जाती है 206 बढ़ जाती है ठिक उसे लम्भी अधिक कोन सी है तो ज knife सबसे लम्भी हढ़ी होती है वह आपको जांग पह्ड़़् होती है किसके हड़ी होती है तो जांग का पहूट याद रखे कि जीसे क्या दे रहे हो जान रहे होंगे जो भारत का रास्टिय खेल है वो हौकी है रास्टिय Market क्या है होकी बहारत चटम और दियांचेंटरतेजी से उनकी का जादुकर बोला जाता है और चिंपारगे से मना जाता है तो श्तिक का fенное的時候 दिलवाया था ठीक तो सब्सक्राइबर ट्रेक डालिंग यह सब आप अले नाम सुनते होंगे जब टेलिफॉन होता था था तो पैन से च्ण आपको कहीं आमाट जमा करने के लिए चूपियोग होता हैं इसके नबाड का पुडु रूफ है एक नबाड यह क्या है ग्रामच बैंक है और इस पुडु रूफ यह है इसके ह Shane क्या हो जाता है तो राश्टिे क्रिसी तथा ग्रामीड वीकास बेंग राश्टिे क्रिसी तथा ग्रामीड विकास दश्क्सर क्या हो जाएगा नेश्नल बैंट ऑफ द्स न्याल्ख ओफ एगूप कर्ण का विकुल्चर ओल स्व डिपलिप backlog हो जाएगा व sponsor बाइ 12 जुलाई 1982 को माने जाता है इसकी अस्थापना ठीक और ये देश में ग्रामेड छेत्र में जो विकास है तू उपलब्द कराए जाने वाले रीन उपलब्द कराते है तो यह जो बहुत लोग जानेगे कि हिरोईन के अफ्रिश्क्रित रूप है नहीं है यह यूरेनियम अक्साइड के रूप में जाना जाता है क्या यूरेनियम अक्साइड के रूप में जाना जाता है ठीक कि यूरेनियम से मिली जुली यह मिलकर बनाया जाता है और छेप होता है फिटकीरी गंदे पानी को किस पर किरिया दवारा सख्च कर देती है यह भी दे द तो लेकिन पुटकीरी जब डाला जाता है उस परकिरिया को ना जाता है जिस परकिरिया से यह परिस्वस्थ होता है पानी तो असकंदन कहा जाता है ठीक तो यह उठ्वकी होता है। वो मुख रूप से किस से बनावता है तो यह कलेसियम कर्बोनेट से बनावता है केलसियम कर्बोनेट से बनावता है याद रखिएगा जय हिंद का नारा किस ने दिया था जो जय हिंद का नारा दिया गया था वह किनके द्वारा दिया गया था तो मूती लाल नहरू द्वारा तेकम के द्वारा दिए गए था मोटीला नहरू द्वारा दिए गाथा ठीक और यह दिशकी वाला नाराा था एक जिसका एंसर क्या हो जाएगा C हो जाएगा 14 का एंसर C हो जाएगा बागे कोशन देखते कि किस ने कहा था तुम मुझे खून दो तो मैं तुम्हे अजादी दूँगा ये हमारे महान नेता कौन थे तो सुवाश चंदर बोश थे कौन थे शुबास चंद्रबोश पारवड व्लोग के अस्थापना भी किये थे कौन सुबास चंद्रबोश किये थे तुम मुझे कुन दो तो मैं तुझे आजाधी दूँगा हमारे राष्टे गीत के लेखक कौन है जो हमारे राष्टे गीत है उसके लेखा कौन माने जाते और जो राश्टी हमारा गान जिसे जना गना मन गया जाता है उसका रविन्दना टैगोर माने जाते है ठिक तो सुल्ला का एंसर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा आप बेखे इसमें देरा अगला कोशन सत्रह कि गुदान उपनियास के लेखा कौन है बहुत ही मतपड उपनियासे जिसने नहीं पढ़ाई जाकर पढ़ालो बहुत ही जिसने गदान का उपनियास के लेखा। उपलक्ष में हम लोग क्या माना तो गर्तेतर डिवस मना ते हूद साहया चुनलोग हो चुका था, उसके बलपस स्बेथान परथेक शरुन के लागु हो चुकार दिया हुद्थ Michael हिंदी दिवस मनाया जाता है वो कब मनाया जाता है तो हम हिंदी हमारे राष्ट बासा है और इसी के उपलक्ष में हम लोग हिंदी दिवस मनाते हैं चैंज 14 शितंबर को याड रखे यागर ही वहुत important question है डो अक्टूबर को गांथी जी के जैंच इसलिए गांथी दीवस मनाया जाता है अंतराश्ट्य महिला दीवस के मनाया जाता है ये सबसे favorite question है रेलवे का अंतराश्ट्य महिला दीवस के लिवस मनाया जाता है कि आत्मा किसे कहा जाता है तो अगर देखिए अगर इसमें भाग दे रहा है किसी भी तो परस्तावना क्या है सभिधान द्वारा ये बेख्यत कर दिया गया है कि परस्तावना जो है सभिधान का भाग है और उसमें सभिधान सवसोधन किया जा सकता है जिसमें बैलिश्वा सविधान ससोधन इंदरा गांधी के राज में तो इसके अनुसार अगर आत्मा के संग्या प्रस्तावना को भी दिया जाता है लेकिन मौलिक अधिकार के आर्टिकल जो 32 है आर्टिकल 32 अगर यहां पर आता तो वो आर्टिकल 32 को भी क्या अम्बेटकर जी क्या बोलते है सभिधान के आत्मा बोलते थे ठीक लेकिन अगर यहाँ पर सिर्फ भागे के उपलक्ष में दे रहा है तो यहाँ पर एंसर क्या वोज़ेगा प्रस्तावना हो जाएगा मैं किस परपेक्ष में बता रहा हूं क्योंकि यहीं कोशन जो है कोलकात P.C.S. में आया था उसमें जो अंसर बताया गया था वह परस्तावना को बताया गया था आप देखं़ लिजिएगा जैस का मैं मेरे कोडिंग परस्तावना ही होगा नहीं तो बहुत लोग इसका एंसर ड भी लगा देते हैं ठीक लगशन एक कोलकाता बहुत जगा धांगे क कोई उसके सामने धारम नहीं है कोई उसके सामने धारम से निरप्यक्श दरह धरम नाम का कोई चीज नहीं है लेकिन अगर हम пять निरप्यक्श सब्द जोडते है तथे इसका एक भवार्त्र निकलता है कि कोई पंध का इसके सामने भैलू नहीं सब पंथ को सब पंथ को इक यइनदू ढलग अलग पंथ हैं फिंदु फिलहाल अगर पूछा जाये तो है तो यहां पर आपका देखे यह कोश्चन में आपको देखे दिया हुआ है पांसो चालिस नहीं होगा यहां पर पांसो पैतालिस होगा ठीक अभी जो भारतियों लोग फिलहाल जो कितने सदस से हैं जैसे कि एक बोटिंग भी पास हुआ है और अच्छड पतास परसेंट वाला जेनरल लोगों को जनरल लोग में सभी लोगों को जिनकी संख्या है 31 परसेंट जिसमें मुसल्मान के भी जेनरल ला जाएंगे सीख के सबस 544 थी अभी इसमें एक ही एंगलो इंडियन को मनुनित किया गया था इसलिए 544 थी लेकिन आपको अगर परत्यक्ष रूप से चून कर बोला जाए तो 543 तो परत्यक्ष रूप से चून कर जाते हैं लोग शभा में हर एक छेत्र से ठीक है लेकिन अगर बात किया जाए सर आप ध्यान से देखिएगा सी हो जाएगा 545 लगा कर सी होगा ठीक है और अगर अधिक्तम संख्या पूछता है तो अधिक्तम 552 हो सकता है ये भी याद रखेगा और ये कब तक अस्थाई संख्या निर्धारित किया गया है कि इससे अभी नहीं बढ़ाया जाएगा तो 20 26 तक अस्थाई किया गया है ये भी याद रखेगा चोविश्वा कोशन कि किस राज के सबसे अधिक परतनीधी चुने जाते है तो किस राज के सबसे ज्यादा जन संख्या होगा उसी राज के सबसे ज्यादा परतनीधी चुने जाएंगे तो उत्तर परदेश में सबसे ज् पूछ देता है यह कितना है तो परधान मंत्री बनने के लिए आप कम से कम तो लोग सभा के सदस हो सकते हैं राज सभा के भी सदस होंगे तो बन जाएंगे ठीक किसी के नहीं भी सदस हो तो बन जाएंगे लेकिन छे महीना बाद आपको राज सभा का सदस होना पड़ेगा तो तो वैसे इनका जो कम से कम एज होना चाहिए 25 वर्स होना जाहिए तो 25 का एंसर भी हो जाएगा अलेकिन यहीं अगर राजसभा का पूछा कम से कम कितना होना चाहिए तो 30 वर्स होना चाहिए और परधान मंत्री किसी का भी सदस हो सकता है तो लोग सभा के हो रहा है तो 25 वर्स भी बराया गया है और ये थे हमारे सरदार बल्ला भाई पटेल थे ठीक सरदार बल्ला भाई पटेल थे केंदर सरकार के बैय को नियंतरित करने की सकति किसके पास है तो जो केंदर सरकार के बैय नियंतरित किया जाते है वो जिसे इसके जो देख रिख किया जाते है मिन्स इसक परिख्षक है जो मुखरूप से वाचे डोग करता है कि कहा पैसा कितना खर्चा हुआ घोटाला बाजी जो होता है उसका यहीं देखता है तो मेरे काने का मतलब जो कोशन है उसमें थोड़ा इसका भावार्थ अलग निकल रहा है लेकिन इसमें दे रहा है कि किसको नियंतरित मतलब की जो देख रहे करता है वो लेकिन अगर पैसा जो ब्याख्या करने का अधिकार किसके पास है तो 28 का एंसर आप क्या लगा सकते है देखिए अभी जो शंसद में कानून बन रहा है उस पर देख रहे हैं बहुत से ब्याख्या हुआ बहुत से लोग अपना अपना वि संसद के पास है संसद के पास है लेकिन अगर उसमें कोई अगर एषा है जो व्याख्या करने वाला है व्याख्या किया चा सकता है अगर इसकर ने के ब्याख्या करें उसका सही भवार्थ बताए ठिक और इसी के कारण जो सरोच न्याले है वो एक किस्वानन्द भारती मामला जो आया था उसमें मूल धाचे का प्रस्ताव भी दिया था कि सभिधान में अब तो संसत बदलाव कर सकता है उसके पास अपार सकती है लेकिन सभि सरोच न्याले में है न्याई कामकाज के लिए किस भासा का अभी जो उपयोग किया जाता है वो दोनों बना दिया गया है लेकिन अभी जो फिलहाल जो उपयोग किया जाता वो अंग्रेजी भासा का ही सबसे ज़या तबल जो दिया जाता है लेकिन आप दोनों भासा में ही क जो अधिकतर काम काज होते हैं, वो इंगलीस में ही होते हैं, लेकिन आप वहाल पर हिंदी की भी अब उप्योग कर सकते हैं और जो आपको क्लैट एक्जाम ले रहा है, उसमें भी अब हिंदी की एक कोशन पेपर आने की लिए सुझाओ दिया जा रहा है कि जो इंगलीस में को भारत कीतने उछ्च नियाले कीसेFit है कि अबर्द for गया तो में उच्छ नियाले की रोग्त लिया गया था nap अब्सट प्रेख चाहिए है और नहीं करते हैं लेकिन किसी का में अब आधा क्या आधास do करता है ब्हारत में कितने उच्ट नियाले है जो अभी फिलहाल अगर देखा जाए तो भारत मैं जो उच न तो अगर कि आग पत्र सौपना होता है तो किसे सौपएंगे जिसके राष्टتم को उसमें उप्राजपाल की बेवस्था दिया गया है जैसे दिल्ली हुआ पांदुचेरी हुआ और वहां पर जो बेवस्था दिया गया है उनकी नियुक्ति कोन करता है तो परतियक शुरूप से राष्टपति के परति वो जो अब देह भी होते हैं और उनकी नियुक्ति भी राष्टपति ही करता है तो दोनों की नियुक्ति उपराजपाल राष्टपति दोनों को करता है लेकिन उपराजपाल कि जो सकती है वो पूरा राष्ट पती के हाथ में नियुक्त किया जाते हैं, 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 नियुक्त किया जाते है लेकिन उसमें जो बिशेस लोग होते हैं वो सुझाओ अपने बैठक बुलाते हैं और उसमें से एक नेता चुनते हैं ये बोला जाता है लोग सभा के नेता या बोला जाता है राज बिधान सभा के अगर राज में बोले तो नेता और उन्हीं वही क्या होते हैं या तो राज मंत्री बनाया जाए इनको रक्षा मंत्री बनाया जाए इनको फल्ला मंत्री बनाया जाए तो फिर अलग-अलग बनाया जाता है ठीक इसमें से यह जो बोलते चैन करकर परकिरिया करकर दिया जाता है फिर उसकी कौन करते हैं नियुक्ति करते हैं कौन करते हैं यह हो जाएगा इसके अंदर, कौन करता है मुख मंत्री का, तो राजपाल होता है, राज्यों के मुख मंत्री है, राज्यों के मुख मंत्री के अन्युक्त होते हैं, निर्वाचित होते हैं, मनोनित होते हैं, या चाइनित होते हैं, देखें, वह ही कोशन है, बार-बार उपर वाला ही कोशन ह पिट हो गया है राजो के मुखमन्तरी मुखमन्तरी के लिखती किसके द्वारा की आला जाता है तो राजपल चान सरथ भारत में किस परकार की बिदुद का स्वार्थिक उत्पादन न होता है तो भारत में अभी तप सबसे ज़्यादा इंग्लेंड में मानी जाती है वह है कौन theoretically उत्तर प्रदेश अगर चावल का पूछता है तो वो है पसिम बंगाल ठीक तो उत्तर परदिस में सबसे जादा होता है अगर सोया भी इनका पूछता है तो उम्मद परदिस में सबसे जादा होता है परतिहक के बाद से आता है तो पंजाब हरियाणा में सबसे जादा होता है पंजाब आप लगाईएगा भार रात में हरित करांती के जनक माने जाते हैं वह कौन माने जाते हैं ऍमस्वामी Nodhan माने जाते हैं चंधरगुप्त गया था चड़त के निति के भी बारे में आप जानते होंगे और एंके पंधान मंत्र इह चंदर rant or के श्थित है तो यह जो इस्थित है करनातक मिश्थित ठीक और वहीं पर अपना अंतिम समय भीतार थे और भूख भूख छोड़कर मैंने खान पन छोड़कर अपना मिर्ट्व का त्याग कर दिये थे मेगस्थनीच किसका राज्दुत था अगर एक कोशन देते था है कि मेगस्थनीच किसके दरबार में आये था तो वह तो चंद्रगुप्त मोर हो जागा लेकिन अगर यह द चंद्रगुप्त मोर अपने अंतिम दिनों में किस धर्म का नुवाई बन गए थे तो मैंने बता है आपको यह क्यों धर्म का नुवाई बन गए थे तो यह जैन धर्म का नुवाई बन गए थे अगला कोशन है कि अर्थ सास्त किसकी राचना है और्थ सास्त जो राचना है वो किसकी नस्तना है तो वो माना जाता है कोटिल जिसे चणक भी बोला जाता है जिसे विशुल गुप्त भी बोला जाता है जो चंद गुप्त मुर के क्या थे परधान मंत्री थे तो ये कोटिल हो जाएगा इसमें परसासन के बारे में दिया गया है राजिनितिक के बारे में के समीप पढ़ता था ड़ो विस्व का सबसे उचा जलब पर पुछता और इंडिया का सबसे चलब परपात थी जो कि मंदल में स्वार्धिक मात्रा में उपस्तित गयस की मात्रा है वो नैट्रोजन है लगबग 78% के करीब आता है नैट्रोजन उसके बाद आक्सीजन आता है थिक तो सब इससे ज्यादा जो है वो किसका उपस्तिती है तो नैट्रोजन का है वाई मंदल के सबसे निचली परत है उसे हम लोग क्या कहते है तो छोब मंडल कहते है वाई मंडल के सबसे निचली परत क्या है छोब मंडल और और जोन मंडल जो है न सूरज की पैरा बैगनी जो हनी कारक किरना है उसे चान लेता है और और जोन का सुत्तर क्या होता है ओथरी होता है याद रखिएगा वाई मंड बहुत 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 धन्यवाद बहुत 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